हाई फ्रेंड्स इस वीडियो हम बात करेंगे फुटबोल वर्ल्ड कप मैच के बारे में और ये मैच खेला जाएगा अर्जेंटीना और मेक्सिको के बीच में तो दोनों टीम में सा आज के मैच में कौन सी टीम एक सट्रॉंग टीम है और कौन सी टीम एक दीग टीम है इस topic पर जरूर चर्चे करेंगे और यह topic भी काफी interesting है कि कौन सी team इस match को win करेगी और कितना goal score करेगी और किन 11 players को team में लेकर चलना है और किस player को captain और किस player को wise captain मनाना है यह सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में complete दी जाएंगी बस आप वीडियो को ध्यान से देखना तो चलिए अब हम सबस पहले इन दोनों team की FIFA world ranking पर नज़र डालते हैं तो guys Argentina FIFA world ranking में फिलहाल के time पर 3 position पर है वहीं पर बात करां Mexico फिलहाल के time पर 13 position पर है क्यों क्योंकि इसकी FIFA rank है वह काफी safe है as compared to Mexico और Argentina के पास जो players हैं वह काफी बड़ी league में खेलना का experience रखते हैं और काफी informed player है और Mexico के जो players हैं वह out of form है तो इसी लिए मैं Argentina के favorite team मानके चलता हूँ लेकिन हम बात करेंगे जब यह दून team आपस में head to head matches खेलते हैं इस तरह का performance इन दोनों team के और से देखना को मिलता है और यहां से भी clear ही हो जाएगा कि कौन से team इस match में clear cut favorite team होने वाली इस match को win करने के लिए तो guys इन दोनों team के बीच में last 6 match खेल गए हैं और जिन मैसे 5 match Argentina न विन कियें और एक match इस team के सामने draw खेला अभी तक loss नहीं किया अटेक से 2.8 goal पर मैस सकोर किया defense 0.7 goal पर मैस सकोर किया कहना के मतलब जब भी Argentina इस team के सामने match खेलती है परतियक match को win कर ले दे या draw खेल दे लेकिन loss नहीं करती और अटेक से परतियक match में कम से कम तो दो और कभी कभी तिस team सामने पर मैच में तीन या चार goal तक सकोर कर देती है और defense जल्दी से goal concede नहीं करती है आप मान सकते हैं कि पर दो मैच में या तीन मैच में सिर्फ एक ही goal concede करती है वरना goal तक concede नहीं करती है और आराम से match को win कर लेती है अब बात करें जो पिछला match अर्जेंटिना इसी team के सामने 4-0 से win कर गए चार goal score के लेकिन defense ए goal तक concede नहीं किया फिर अर्जेंटिना इस team के सामने 2-0 से match win किया दो goal score के defense goal तक concede नहीं किया फिर अर्जेंटिना अगेन इस team के सामने 2-0 से match को win किया दो गोल सक ओर क्या लेकिन defense और गोल तक consider नहीं किया तो recently जो matches इन दोने टीम के बीच में खेल गए हैं वो सभी matches Argentina ने विन किया है परती एक match तो गोल सक ओर किया लेकिन defense और गोल तक consider नहीं किया तो आप अमदर जलगा सकते हैं अर्जेंटिना कितनी मजबूर टीम है अटेक से भी और डिफेंट से भी और उससे पिछले तीन मैच इन दोनों टीमों के बीच में और खेल गए हैं दो मैच अर्जेंटिना न विन के हैं और एक मैच इन दोनों टीमों के बीच में अटेकिंग में ड्रो खेल गए हैं दोनों अर्जेंटीना करंटली 6 मैच खेली है जिन मैसे इस टीम ने 5 मैच विन किया शिर्फ एक मैच लॉस किया अटेक से 3.3 गोल पर मैच सगोर किया डिफेंस से 0.3 गोल पर मैच सगोर कंसीड किया तो फिलहाल के टाइम पर इस टीम का करंट फोर्म देखा जाए तो वो काफी है अटेक से भी और डिफेंस से भी और अधिकतर मैच विन कर लेती है बैस इस टीम ने पिछला ही मैच अपना लॉस किया है वो भी साओधी अर्विया के सामने वह आप मान सकते मैच रिवर्स चला गया वरना पूरी तरह अर्जेंटीना दवाव बना रखी थी उस मैच में है और साओधी अर्विया का लख सही था ये टीम कर गई लेकिन फर्स्ट हाप को तो अर्जेंटीना ने विन किया था और गोल सकोर भी था लेकिन गोल कंसीड भी नहीं किया और उससे पिछले जितने मैच इस टीम ने खेले हैं सारे के सारे मैच वन साइडर विन किया है एक एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं, तो guys Mexico currently 6 match खेली है, जिन वैसे 2 match win, 1 draw, 3 loss, attack 1-3 है, defense 1 goal है, तो फिलहाल time for performance देखा जाते हैं, इस team का 50-50 है, attack से भी और defense से भी, अब हम बात करें जो पिछला match, Mexico Poland के सामने defensive draw खेल करा रही, ना ही goal score किया, ना ही goal concede किया, तो इस तरह का result आपको आज भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन आज Argentina है, उसके सामने तो goal concede करेगी ही, करेगी, और उससे मकावल Mexico Sweden के सामने 2-0, 2-1 से match को loss किये, एक match 3-2 से match को loss किया है, एक match को पेरुग सामने 1-0 से win किया, और इस match में हमने grand league win भी किती, और ये match पता हूँ, ये match 5 इस team के सामने 1-0 से win भी क्या है, तो performance अगर recently Mexico के देखा जाए, तो मुझे तो काफी down लगता है, attack से भी और defense से भी, तो final guys, अब बात आती है, अब इस match का score line prediction क्या होनी चाहिए, तो guys साउस पहला हमने इन दोनों team की FIFA world ranking पर नज़र डाली, फिर हमने इन दोनों team के head to head matches पर नज़र डाली, फिर हमने इन दोनों team के current form पर भी नज़र डाली, अगर हम इन तीन format को एक साथ compare कर लेगे, कौन इस team के बहतर performance रहा इन तीन format में, तो guys FIFA rank कनूसार Argentina की position काभी safe है, और Mexico की जो position है तो safe, लेकिन as compared to Argentina एक हलकी है, ओके, और head to head का coding देखा जाए, तो Argentina न इस team मे अत्यार गेर दी है, तो कहने कहीं, आपको Argentina यहां पर भी favorite team देखने मिलेगी, current form का coding देखा जाए, तो recently match में, Argentina गोल तो score किया, लेकिन loss क्या match को, और अधिकतर match बागे सारे win के, और Mexico current form भी काफे down है, attack से भी और defense से भी, तो तीन format में, आपको अबल दर्ज़े की team Argentina देखन के चलता हूँ, तो final guys, अब बात आती है, कि अब इस match का score line prediction क्या होने चाहिए, और इस match को कौन स्टीम win करने चाहिए, तो guys, मेरा मानना यह है कि कम से कम आपको इस match में, कम से कम बोल रहा हूँ, दो गोल अर्जेंटीना के और से लगेंगे, और Mexico इस match में, आज एक भी goal score ल कि कौन इस player ने कितना goal और कितना assist किया है, क्योंकि अभी तक हमने इस video हम बात की है, कि इस match को कौन से team win करेगी, और कितना goal score करेगी, लेकिन इन goal को कौन कौन से player करेंगे, अब हम उन पर, उन players पर नज़र डालते हैं, क्योंकि सब कुछ अब तक हमने analysis कर लिए, बात करते ह कि कौन से player ने कितना goal और कितना assist किया है, तो नज़र डालते हैं, साउस पहले अर्जेंटीने प्लियर्स पर, फिर हम नज़र डालते हैं, मैक्सिकु जोग प्लियर्स उनके बारें कि कौन से player ने कितना goal और कितना assist किया है, तो सिद बात करते हैं मुद्दे कि अर्जेंटी लेकिन एक तरब से फिफा वर्ड कप क्वालिफिकेशन का मैच इसमें हाइस गोल टेगा था लियोनल मैसी हाँ भाई इसी टीम का आई है यह साथ गोल सपोर किये तो इसने दो गोल पैनल टीम किये था और प्रीवेस मैच में भी पैनल टीम ही एक गोल मारा था इसने साओधी अरिव्यक सामने तो एक ऐसा प्लियर है अगर गोल नहीं भी करेगा नहीं तो गोल बरबर पॉइंट दे जाए गए एक बार आप वियाद होगे कि पर क्रिस्टियान रोनाल्डो और इस टीम का मैच का मैसी वाली का रोनाल्ड वाली मैच था रोनाल्ड उन दो गोल मारे तो अनिवार रही है तो इनको लेकर चलना ही चलना है यहां से मार्ट टीम नहीं प्रिवेस मैच में काफी अच्छा परफॉमेंस किया था लेकिन गोल नहीं है वो बात लग तेकिन मैं इनको आज भी सज़ेस्ट करूंगा निकोलस गोंजलेज है अगर खेलेगा तो टीम में र मैसे को जो पैनल्टी दिलाई थी ने वो इसी ने दिलाई थी तो कहीने कहीं यह डिफेंसिव पॉइंट तो देता लेकिन गोल और असिस्ट का चांस लेस रखता है पैनल्टी दिलाने वाले प्लियर्स को भी असिस्ट में जोड़ा जाता है यह बाप आपको याद रहे है फिर आंसे अंजेल कोरिया है दो गोल एक गोल सकोर किया क्रिस्टियान मतलब क्रिस्टियन रोमेरो है यह काफी बहतर प्लियर है लेकिन डिफेंडर में है चांस लेस फिर आंस जो लेन अलवारेजर खेलेगा तो हम ट्राइं नहीं करें क्योंकि मैक्सिको भी अच्छी टीम में तो आज के मैच में इन में से जो इंपोर्टेंट प्लियर है इन में से आपको इंपोर्टेंट प्लियर जो है उनको मैंना टिक किया है राइट का और उनी प्लियर को तो आप हम टीम में सटार के तो ले लेना ओके अब बात आती है इस टीम तरह सो कोने प्लियर जिन्हो । इनहीं decentralized को आप हम टीम में लेकर चल देना, ओक it maps एक्सपीरियंस है लेकिन कुरन्ट फॉर्म डाउं है हैंरि मार्टन कारन्ट फोन्क का मजबूत है यह चुनाव करना होता है तब 현재 और Attack के लेकर, लेकन Defense के लेकर एकदम बैस्ट है, बाके हाँ पर जो Option दिख रहे हैं, इनमें से मैं किसी को भी suggest नहीं करोणा, लेकन Line अप के बाद, लो जानो की खेलेगा तो ले लेंगे, हैक्टर मोरी नहीं होए, इसको भी लेकर चिलें, क्युकर यार Defender रहता है है, बाके याँ पर जो ऑप्शन है उनका आप सिक्रिंस ओट ले सकते हो अब बात आती है इस टीम तरह सो कौन इस प्लेर जिन होना असिस्ट प्राइड के तो हम नज़े डालते हैं असिस्ट वाले प्लेर्स पर भी असिस्ट में देखा जाए तो कोरोन जिसने दो असिस्ट निका अब बात आती है इस मैच की स्कोर लेंड प्रेडिक्शन मैंने रखा है अर्जेंटिना के फेवर में 2-0 और 2-0 को प्रेडिक्शन को नुसर इस मैच में हमां ड्रीम इलंग टीम क्रेट करेंगे ड्रीम इलंग पर और इस वीडियो को सेक्ट बेस्ट पार्ट भी वहां पर आप पुस्रूर होगा क्योंकि वहां पर मैं आपके लिए हर एक प्लेस के बारा में डीटेल्स में अनलिसिस करूँगा तो चले नजड़ आती है इस मैच की टीम पर और दोस्ट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपके पास ओप्शन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो तो यह आपकी चोई से करना नहीं करना बाके मेरे कहना फर्ज है अब वह बात लगी कि आप क्या करते हो तो चले देखते हैं इस मैच की टीम को सब्सक्राइब करना है विद कैप्टन और वाइस कैप्टर साल अब कौन से ग्यारे प्लियर सेंगे किस प्लियर आपने सिर्फ एक ही चोईस है वह है ओचाओ इस मैच में अगर 20 टीम के साथ खेल रहे हूं ने तो 20 के 20 में आप ओचाओ कर रखो क्योंकि बहुत पोटेंसल रखता है गोल के भी मतलब सोरी गोल सेव करने की बहुत बहुत मुझे काफ़ पसंद है और मैक्सिकन लीग में हर मैच में इसको लेता हूं पलस कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में सोचता हूं ग्रांड लिग में बना भी सकते हूं कि इसके अंदर पोटेंसल है मैसिक जो मैसिक सो टाइंग उनको आराम से रोग सकता है और काफी अच्छा प्लियर से प्रिवेस मैच में हमनें देखा प्रिवेस मैच में काफी स्यांदार प्रफॉमेंस किया था इंटर सेकल का भी और ऐसा ही प्लियर है इतनी ही उम्मीद से की जाती है क्योंकि अगर आपके याद होगा कि मैंने ग्रांड लिग खेले थी इस मैच में मैक्सिको वाले में और हमने इसको हर टीम मिलिया था वज मैं आपके प्लियर काशस है और उसने गॉल कर दिया तो हमार लॉस हो जाएगा और आपका ओपोनेंट इसमें अच्शी सी टीम ला सकते हैं कोई केसी लाएगा कोई कैसी लाएगा टैकि मैं फिर भी सजफ करूँगा आप अपनाinking बेस्ट करे है और हमारा का स्चुन है तो यहाँ से मोली नो भी अच्छी खास चोईस है, मार्टिनेज भी खेल सकता है, अक्यूनो भी defender है, लेकिन center पर खेलेगा, और बाकी यहाँ पर जो option दिख रहे हैं, इन वैसे मैं किसी को भी suggest नहीं करूँगा, तो तेन ही defender लेके चला है, बात करें mid में, तो यहाँ से अंज दो को भी ले सकते हो, प्रेटेस को मैं ज़्यादा सजेश्ट नहीं करूँगा, वो बात रहे हैं, प्रीविस मैच पैनल्टी दिला कि मैसी को इसने assist का point दिये, लेकिन नहीं लूँगा, अभी के लिए, और यहाँ से गोमेज बहुत अच्छा player है, खेलेगा जरूर, लेकि इसलिए इनको try नहीं किया, बात करें यहाँ से, यहाँ पर आपको दुनिया की number one choice मिलेगी, लियोनल मैसी 96% लोगों ने इसको ले रखा है, अब captain कितने होंगे, कम से कम 80+, 80+, जनता captain के साथ जाएगी इसका, यह मेरी first choice, second choice, मार्टिनेज, यह दो option आपके ऐसे हैं, जिनको miss बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, मार्टिनेज साथ ऐसे हो सकता है कि मैसी साथ गोल ना करें, लेकिन मार्टिनेज गोल मारेगा भाई, यह बहुत एक्सपिरियेंस है इस player के पास, और छोटी team के सामने ती बड़ा performance कर ही देता है, हैंडरी मार्टिन, डॉल जिमनेज और 60 मिनिट खेल के चला जाएगा, तो 60 मिनिट में अगर आपको लगता है कि गोल आजाएगा, अभी तक यह हुआ कि फर्स्ट हाप में अर्जेंटिनाना कम सकम 15-20 मैच में गोल ही कंसीड नहीं किया, तो यहां से पता चलता है कि इस team के defense मजबूत है, तो I think हमें center forward को लेना थ साथ, लेकिन मैं मार्टिनेज को suggest करूँगा, तो यह team का preview है, लेकिन याद रहे, यह video का आधार पर team, final team बिलकुल नहीं, final team रहे के line-up के बाद, position को देखते हुए, कौन से team के line-up बहतर और मजबूत है, और किस team का defense थोड़ा सा हलका है, और कौन से team इस match में कितना goal score कर सक सकती है, वो Argentina के defense को पर depend रहेगा, कि किस तरह के line-up को इस match में set करते हैं, तो अभीक लिए यह है, लेकिन final team line-up के बाद, telegram channel पर update कर दी जाएगे, telegram channel link, top of the comment पर और इस video को description में, वहाँ साथ आप जोइन कर सकते हो, तो options, मैं ज़्यादा suggest नहीं करूँगा, captain wise captain के लिए, अगर आपको हलका सर रिस्क लेना, तो एंजल डी मारे को रख सकते हैं, क्योंकि safe भी है, और जनते इसके साथ जा भी रही है, मैं मार्टिनेच के हिसाथ जाँगा, मैसित भाई इसलिए क्योंकि penalty लेका, potential बहुत रखता है, बिना goal के point देने की, मैंने बता है, जैसे कि Ronaldo दो गोल करते हैं, लेकिन इसका goal ना है, तब यह बराबर point दे जाता है, तो यह बड़ा player से है, तो इनको लेना सही है, तो उम्मीद करता हूँ, यहां ते का आपको वीडियो में जो समझाए, वो पसंद आए होगा, यह आपको समझ में भी आए होगा, तो समझ में और पसंद आए, तो एक आपका option है कि लाल बटन को सब्सक्राइब जरूर कर दे, मिलते नाश्ट वीडियो में, take care.